Hello guys, welcome to Midway stock weekly analysis हम करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी का एंड दूसरे सेक्टर्स का। तो उससे पहले दोस्तों राकेश झुनझुनवाला जी का निधन हुआ है, उनको हम श्रद्धांजलि देते हैं। और बहुत सारे लोगों का उसके रिगार्डिंग भी मैसेज है कि सर इसका मार्केट में क्या इम्पैक्ट होगा, क्योंकि वो बिग बुल थे, माना जाता है कि वो थे तो मार्केट में तेज़ी थी। लेकिन अगर हम चार्ट्स देखें तो वीकली कैंडल पे अगर हम जाए तो निफ्टी आप देख सकते हैं कि एक काफ़ी अच्छे रेजिस्टेंस पे इस वक्त है, तो यहाँ से ये थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि एकदम बेरिश हो जाएगा या फिर नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन थोड़ा ये यहाँ पे अड़क सकता है, क्योंकि ये जो ट्रेंड लाइन है ये बहुत समय से ये तोड़ नहीं पा रहा था। तो देखते हैं कि इसमें अभी क्या होता है। आने वाला ये जो आज मंडे था तो आज भी मार्केट बंद था इंडिपेंडेंस डे की वजह से। तो डेली कैंडल जो कल होगी उसके ऊपर हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी। अगर डेली कैंडल पे हम देखें तो ये लेवल अगर ब्रेक होती है तो हम इसमें थोड़ा एक मोमेंटम देख सकते हैं। इसमें भी बैंक निफ्टी अगर हम देखें, बैंक निफ्टी इस समय काफ़ी स्ट्रॉन्ग नोट पे है। बैंक निफ्टी में अगर आप देखें तो सेम ट्रेंड लाइन थी जो कि बैंक निफ्टी काफ़ी अच्छे से ब्रेक कर चुका है। तो बैंक निफ्टी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है। आर एस आई भी सिक्सटी के ऊपर अभी वीकली पे भी आने की कोशिश कर रहा है। निफ्टी का जो आर एस आई है वो भी वीकली कैंडल पे सिक्सटी पे नीचे है, तो वो भी एक रेजिस्टेंस बन सकता है। तो बैंक निफ्टी इसके मुकाबले काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बैंक निफ्टी में अगर हम देखें डेली कैंडल पे, डेली कैंडल पे भी काफ़ी अच्छा है, स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ ऊपर जा रहा है। काफ़ी समय से हम बुलिश है, आपने मेरे रील्स भी देखे होंगे, यहाँ से हम बुलिश है। अगर आपने मेरा एक वीडियो देखा है मूविंग एवरेज का, यूट्यूब पे ही है हमारे, आप जाके देखिए, फ्राइडे लर्निंग की प्लेलिस्ट है स्पेशल, उसमें बनाए। अगर वो स्ट्रेटेजी आप फॉलो करते ना तो इतना ये बड़ा मूव आप इजीली कैप्चर कर सकते थे। एंड अभी भी वो चल रहा है। मतलब अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट पाँच हज़ार पॉइंट्स आप बैंक निफ्टी में कैप्चर कर सकते थे एंड अभी भी वो चल रहा है। वो कितना चलेगा ये और भी हम कह नहीं सकते, और भी बहुत ज़्यादा ही चल सकते हैं। Then हम देखते हैं अगला सेक्टर, हम देखते हैं निफ्टी इंफ्रा। इंफ्रा में अगर आप देखें वीकली पे ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। डेली पे, वीकली पे अगर हम देखें तो इसमें भी सेम ट्रेंड लाइन है जिसके करीब ये पहुंचने की कोशिश कर सकता है। ओके, तो यहाँ तक ये जा सकता है, तो थोड़ा अभी पॉजिटिव रहने के इसमें भी चांसेस है, लेकिन बहुत ज़्यादा ये स्ट्रॉन्ग नहीं है। इसके बाद हमारा है निफ्टी रियल्टी। तो रियल्टी के स्टॉक्स भी अगर हम देखें तो उनमें भी ये जो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है इंडेक्स पे आ चुका है, तो हो सकता है कि रियल्टी के स्टॉक्स भी थोड़ा अच्छा करे, यहाँ से अभी सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। उसके बाद ये F M C G, F M C G भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर चुका है, लेकिन डेली पे अगर हम देखें, डेली कैंडल पे यहाँ पे हैमर कैंडल बना रहा है, ट्वेंटी मूविंग एवरेज है। यहाँ से अगर सपोर्ट लेके ऊपर जाता है, आर एस आई भी सिक्सटी के ऊपर है, तो ये भी काफ़ी अच्छा एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल हो सकता है। उसके बाद हमारा है निफ्टी मेटल। निफ्टी मेटल यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस है और अभी सिक्सटी फोर्टी के बीच में है। आर एस आई भी एक बार सिक्सटी के ऊपर क्रॉस हो जाए वीकली पे तो ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हम कह सकते हैं। डेली पे अगर देखें तो कप पैटर्न एक तरह से फॉर्म हो रहा है, लेकिन डेली कैंडल पे हम कप पैटर्न को ज़्यादा फॉलो नहीं करते। कप पैटर्न परफेक्टली बनता है वीकली कैंडल पे, तो बहुत कम पीरियड का ये है तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हम इसको नहीं मानेंगे। एक बार छः हज़ार की लेवल निफ्टी मेटल क्रॉस कर दे तो फिर हम इसमें इंटरेस्टेड है।
Then अगला सेक्टर हमारा है निफ्टी ऑटो। निफ्टी ऑटो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है डेली कैंडल पे, वीकली कैंडल पे भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई पे इस वक्त निफ्टी ऑटो है। तो निफ्टी ऑटो इस वक्त काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एंड उसके बाद है निफ्टी एनर्जी। निफ्टी एनर्जी जो है ना वो सारे सेक्टर्स में सबसे स्ट्रॉन्ग इस वक्त है, क्योंकि आप इसमें देखिए एकदम शार्प अप ट्रेंड चल रहा है, काफ़ी परफेक्ट अप ट्रेंड ये है, एकदम से स्ट्रीप भी नहीं है, एकदम से शालो भी नहीं है, परफेक्ट नाइन्टी डिग्री वाला एक अप ट्रेंड चल रहा है। आर एस आई भी सिक्सटी के ऊपर आ चुका है वीकली में भी, डेली में भी सिक्सटी के ऊपर सपोर्ट ले रहा है, डेली में भी काफ़ी अच्छा है अप ट्रेंड आप देख सकते हैं। स्पेशल इसके स्टॉक्स में भी हम जाएंगे। अभी हमने क्या किया, हमने सबसे पहले अभी ना सेक्टर देख लिए कि हमें एक बात क्लियर हो चुकी है कि अभी निफ्टी एनर्जी में काफ़ी करंट है, तो एनर्जी को हम अगले वीक के लिए सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली कैंडल पे भी प्राइस एक्शन काफ़ी अच्छा बन रहा है, जो अप ट्रेंड है वो काफ़ी मजबूत यहाँ पे लग रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा ऊपर जा सकता है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम निफ्टी एनर्जी के इसमें जाएंगे, निफ्टी एनर्जी के जो सारे स्टॉक्स हैं ना उनको हम देखेंगे कि कौन सा इसमें सही लगता है। तो सबसे पहले है अदानी ग्रीन, तो डेली पे ये भी आप देख सकते हैं सपोर्ट पे है, यहाँ से ऊपर निकल सकता है, ये भी ठीक है। फिर है अदानी ट्रांसमिशन, अदानी ट्रांसमिशन लगता है ऑल टाइम हाई पे इस वक्त है, प्राइस एक्शन इसमें भी काफ़ी अच्छा है, ये भी सही लग रहा है। उसके बाद है B P C L, B P C L भी इस वक्त थोड़ा रेजिस्टेंस पे है, लेकिन ज़्यादातर तो ये एक बार रेजिस्टेंस क्रॉस कर ले थ्री फोर्टी का, then हम इसमें देख सकते हैं। वॉल्यूम भी कुछ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। एक रेड कैंडल जो बनी यहाँ पे एक अट्रैक्टिव वॉल्यूम है, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग कोई सिग्नल नहीं। Then हमारा है गेल। गेल तो काफ़ी नेगेटिव लग रहा है, सपोर्ट पे इस वक्त है, ये सपोर्ट ब्रेक होता हुआ लग रहा है, वॉल्यूम भी रेड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, तो इससे थोड़ा दूर रहेंगे तो बेटर है, इसमें और कंफर्मेशन हम आने जाएंगे। उसके बाद आई ओ सी, आई ओ सी में भी कोई बहुत अच्छा कुछ पैटर्न ना कुछ लग रहा है। Then हमारा है N T P C, N T P C थोड़ा स्ट्रॉन्ग लग रहा है प्राइस एक्शन अगर हम देखें, लेकिन आर एस आई सिक्सटी के नीचे जा रहा है तो थोड़ा इसको भी हम अवॉइड करेंगे। मैं बेस्ट स्टॉक आपको निकाल के दूंगा। तो नेक्स्ट हमारा है पावर ग्रिड। पावर ग्रिड अगर आप देखें ना, इसको मैं कुछ समय से ट्रैक कर रहा हूँ, जब से इसने मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दी ना, तब से मैं इसको थोड़ा ट्रैक कर रहा हूँ। तो एनर्जी में ये सबसे फेवरेट मुझे लग रहा है इस वक्त। बहुत सारे लोगों के टाटा पावर के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन है, तो टाटा पावर देखते हैं। टाटा पावर भी सही लग रहा है, अगर आप देखिए यहाँ पे ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ लग रहा है, वॉल्यूम भी यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है ग्रीन कैंडल्स पे, तो टाटा पावर भी ठीक लग रहा है, एक बार सिक्सटी के ऊपर आ जाए। और एक बात मैं आपको दिखाता हूँ, ए डी एक्स भी हम देखते हैं, तो ए डी एक्स एनालिसिस हम करते हैं। टाटा पावर जो है इस वक्त फोर्टीन पे है ए डी एक्स, और एक है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ भी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ एक बार ये जो ए डी एक्स है ना, आप यहाँ पे देखिए, ए डी एक्स की वैल्यू है एटीन, तो एटीन से ये एक बार ट्वेंटी के प्लस आ जाए ना ए डी एक्स, तो ये भी काफ़ी एक अच्छा स्ट्रॉन्ग हो सकता है। Then हम देखते हैं पावर ग्रिड। पावर ग्रिड का देखिए ट्वेंटी क्रॉस कर चुका है। जब भी ट्वेंटी के ऊपर ए डी एक्स आए तो समझ जाइए कि ट्रेंड स्ट्रॉन्ग है। अभी ग्रीन वाला जो ये है वो ऊपर है तो इसका मतलब अप ट्रेंड है। अगर रेड लाइन ऊपर है तो समझो कि डाउन ट्रेंड है। तो जो भी ट्रेंड है वो स्ट्रॉन्ग है। अभी तो ग्रीन ऊपर है मतलब अप ट्रेंड है। जो ये अप ट्रेंड फॉर्म हुआ है पावर ग्रिड में ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ए डी एक्स राइज हो रहा है। ब्लैक लाइन आप देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फोर ए डी एक्स है। तो जो मेरी स्ट्रैटेजी है ना उसके अकॉर्डिंग इसमें हमें जो है ना वो टू ट्वेंटी टू पे एंट्री मिल चुकी है। अभी टू ट्वेंटी एट पे है, कोई महंगा नहीं है, अभी भी काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे भी लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा यहाँ से भी ये ऊपर जा सकता है। तो देखेंगे हम इसमें सबसे बेस्ट अभी जो मुझे लग रहा है स्विंग ट्रेड के लिए वो है पावर ग्रिड। एंड और एक स्टॉक मैंने दिया था अपने टेलीग्राम पे, उसका नाम है अमृतांजन। तो अमृतांजन क्यों दिया था उसका एक डिटेल वीडियो में दिखाऊंगा आपको। अभी वो उसने मोमेंटम पकड़ लिया है, साढ़े तीन परसेंट के आसपास ऑलमोस्ट उसने तेज़ी के साथ क्लोज हुआ। तो ये जो हमारा चैनल है Midway Stocks का टेलीग्राम चैनल, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये कॉल दिया था short term pick Amrutanjan around eight fifteen. तो आठ सौ पंद्रह के आसपास हमने इसको लिया है, सारे स्टूडेंट्स को दिलवाया है। अभी एट फोर्टी थ्री हो चुका है, मतलब तीन साढ़े तीन परसेंट ऊपर ही है हमारे एंट्री से, काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो इसमें और कितना जाएगा देखेंगे, ये एक ट्रेंड फॉलोइंग की तरह हम इसको फॉलो कर रहे हैं तो देखते। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, बैंक निफ्टी स्ट्रांग है, निफ्टी थोड़ा अड़क सकता है, तो कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अंधाधुंध कोई भी डिसीजन मत लेना कि बिग बुल की डेथ हुई है तो एकदम ही मार्केट नेगेटिव होगा, ऐसा मत करना। कैंडल्स देखना, सिग्नल मिलता है तो शॉर्ट सेल करना, वरना इंतज़ार करना वो बेस्ट रहेगा। एंड अगर ये ब्रेक होता है ऊपर की तरफ फिर तो हम और थोड़ा बुलिश मोमेंटम देख पाएंगे। और एक बात दोस्तों, इंडिपेंडेंस डे का स्पेशल ऑफर है कोर्स पे, जो लोग हमारा कोर्स करना चाहते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो उसको चेक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, thank you so much.